अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सोनिया करामत samaa money के साथ। जब आप बैंक में अकाउंट ओपन करवाने का प्लान करते हैं तो कुछ सवालात आपके जहन में आते हैं, जैसे कि अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस क्या है और डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट क्या है। आपको जिस बैंक में अकाउंट ओपन करवाना हो उसकी किसी भी ब्रांच में विज़िट करके अपने डॉक्यूमेंट्स की कॉपी, जिनमें C N I C, utility bill और salary slip वहाँ पर मौजूद रिलेशनशिप ऑफिसर को फ्राहम करना होती हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको अपना आईडी कार्ड, जबकि बिजनेसमैन और कंपनीज़ के लिए ज़रूरी है कि वो अपना एनटीएन सर्टिफिकेट और कंपनी का लेटर हेड बैंक को फराहम करें। डॉक्यूमेंट्स और बायोमेट्रिक का प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद सेम डे या नेक्स्ट डे आपका अकाउंट नंबर जनरेट हो जाता है, लेकिन अकाउंट एक्टिव होने में तकरीबन दो से तीन दिन लगते हैं। इसके अलावा आपको कुछ रकम इनिशियल डिपॉजिट के तौर पर बैंक में जमा करवानी पड़ती है, जिससे आपके एटीएम कार्ड और चेक बुक के चार्जेस डिडक्ट हो जाते हैं। चेक बुक रिसीव करने के लिए आपको ब्रांच विज़िट करना पड़ता है, जबकि एटीएम कार्ड आपको आपके घर के पते पर डिलीवर हो जाता है। bank account खुलवाना तो आसान है, लेकिन कुछ लोगों को ये कन्फ्यूजन होती है कि उन्हें कौन सा bank account खुलवाना है, जो कि इस बात पर डिपेंड करता है कि आपके bank account खुलवाने का पर्पस क्या है। बिजनेस ऑनर्स, कंपनीज और सैलरीड पर्सन्स जो सेविंग करना चाहते हैं, उनके लिए करंट अकाउंट एक पॉपुलर ऑप्शन है। ये एक प्रॉफिट बेयरिंग अकाउंट नहीं है, यानी कि इस अकाउंट में जमा करवाई हुई रकम पर बैंक आपको कोई मुनाफा नहीं देता और ना ही इसमें Zakat की डिडक्शन होती है। अगर आपका मकसद पैसों की बचत के साथ मुनाफा कमाना भी है तो आपके लिए सेविंग अकाउंट एक सूटेबल अकाउंट है, जिसमें रखवाई गई रकम पर बैंक आपको हर महीने एक स्पेसिफिक परसेंटेज पर मुनाफा देता है। इस अकाउंट में रखवाई गई रकम पर हर साल रमज़ान में Zakat की डिडक्शन होती है। इस डिडक्शन से बचने के लिए आपको अकाउंट ओपन करवाते हुए या रमज़ान से एक महीने पहले Zakat डिक्लेरेशन फॉर्म, जिसे CZ-50 भी कहते हैं, बैंक में सबमिट करवाना होता है। Asaan Account, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, लोगों की आसानी पैदा करने के लिए बनाया गया है। ये अकाउंट स्टूडेंट्स और डेली वेजर्स जो रोज़मर्रा की बुनियाद पर कमाते हैं, अपनी कमाई का कुछ हिस्सा सेव कर सकते हैं। इस अकाउंट को खुलवाने के लिए आपको किसी प्रूफ ऑफ इनकम की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप अपना स्टूडेंट कार्ड या CNIC जमा करवा कर भी ये अकाउंट खुलवा सकते हैं। वो अफराद जो 18 साल से कम उम्र हैं, सौ रुपये इनिशियल डिपॉजिट से माइनर अकाउंट खुलवा सकते हैं, लेकिन इस अकाउंट को खुलवाने के लिए उनके पेरेंट्स या गार्डियन का साथ होना ज़रूरी है। ये अकाउंट खुलवाने के लिए आपको अपना बे फॉर्म, पेरेंट्स की CNIC की कॉपी और salary slip की ज़रूरत होती है। ये एक सेविंग अकाउंट है जिस पर आपको हर मंथ प्रॉफिट मिलता है और इस अकाउंट पर Zakat भी एप्लीकेबल होती है। अब आता है टर्म डिपॉजिट अकाउंट, जो नॉर्मल अकाउंट से थोड़ा मुख्तलिफ है। इस अकाउंट में कम अज़ कम एक माह से लेकर पाँच साल तक आप फंड्स प्लेस करवा कर मुनाफा कमा सकते हैं।
मुनाफा हासिल करने के लिए आपको कम अज़ कम पचास हज़ार रुपये बैंक में रखवाना ज़रूरी है, जिस पर आपको हर महीने या मुद्दत मुकम्मल होने पर प्रॉफिट मिलता है। यहाँ पर यह बात ज़रूरी है कि आप अपना मुनाफा मुद्दत मुकम्मल होने के बाद लेते हैं या माहाना लेते हैं, क्योंकि मुद्दत मुकम्मल होने के बाद मिलने वाला profit as compare to monthly profit ज़्यादा होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप हर महीने प्रॉफिट विड्रॉ नहीं करते तो वो प्रॉफिट आपके फंड्स में ऐड हो जाता है, जिस पर अगले महीने आपको और प्रॉफिट मिलता है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप मुद्दत मुकम्मल होने का इंतज़ार करें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा मिल सके। लेकिन यहाँ ये बात याद रखना बहुत ज़रूरी है, अगर आपने अपने फ़ंड्स मुद्दत मुकम्मल होने से पहले विड्रॉ करने की कोशिश की तो बैंक आप पर जुर्माना आयद करता है। इस इन्फॉर्मेशन को शेयर करने का मकसद आपको आगाही फ़राहम करना था ताकि आप bank account खुलवाते वक्त बेहतर फ़ैसला ले सकें। इस वीडियो के हवाले से अगर आपका कोई सवाल हो या फीडबैक हो तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।